Channel pharmacyacademy. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ crude drugs की organolaptic evaluation. जैसे कि आपको पता है ये पार्ट टू है pharmacognosy के organolaptic evaluation of crude drug के अकॉर्डिंग, और इससे पहले हम पार्ट वन कर चुके हैं, उसमें कुछ ड्रग्स हमने तब डिस्कस की थी और कुछ ही ड्रग्स हम आज डिस्कस करेंगे। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो एंड में इसको लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन पे भी हिट कर दीजिएगा ताकि आपको न्यू अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। आज हम जिस ड्रग के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हमारे पास senna मक्की। जैसे कि आपको इस इमेज में शो हो रहा होगा कि इसके लीव्स कैसे होते हैं और इसके फ्लावर कैसे होते हैं। ये आपको अपने आसपास भी शायद आपने कहीं देखी हो, लेकिन आपको इसका यूज़ ना पता हो और आपको ये भी ना पता हो कि हम इसको कैसे क्रूड ड्रग के अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं, फार्माकोलॉजिकली इसकी क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं, क्या क्या इसके यूजेस हैं। बेसिकली हम इस senna मक्की को इस तरह से ड्राइड लीव्स की फॉर्म में यूज़ करते हैं और ये कुछ इस तरह से ड्राइड लीव्स इसके जो हैं वो अवेलेबल भी होते हैं। अगर हम बात करें senna मक्की की तो सबसे पहले इसके बोटेनिकल नेम की बात करें। बोटेनिकल नेम इस प्लांट का है केशिया एंगस्टिफोलिया या फिर दूसरा केशिया एक्यूटिफोलिया कहलाता है। इसके अलावा केशिया senna भी इसका नाम है। अगर हम फैमिली की बात करें तो ये पी फैमिली जिसको हम फेबेसी कहते हैं या फिर लेज्यूमिनोसी से रिलेट करती है या इसका ताल्लुक़ है। और अगर हम सिनोनिम की बात करें कि senna या फिर केशिया एंगस्टिफोलिया का कॉमन नेम या आम दूसरे नाम इसके अलावा क्या हैं बोटेनिकल नेम के अलावा, तो ये senna भी कहलाती है, इंडियन senna, टेनरवेली senna, केशिया senna भी कहलाती है। अगर हम केमिकल क्लास की बात करें तो ग्लाइकोसाइड्स, इसके जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट हैं वो ग्लाइकोसाइड से रिलेट करते हैं। ग्लाइकोसाइड इसकी केमिकल क्लास है, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के अकॉर्डिंग। और अगर हम बात करें कि इसका हम कौन से पूरे प्लांट का हम कौन सा पार्ट यूज़ करते हैं, तो जैसे मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बताया कि ड्राइड लीव्स की फॉर्म में हम इसको यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें कि इसमें कौन-कौन से एक्टिव केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं या ऐसे कौन-कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं जो कि फार्माकोलॉजिकली एक्टिविटी शो करते हैं, तो इसके तीन मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, जैसे कि टिनेवेलिन ग्लाइकोसाइड, एलॉय एमोडिन और sennoside A B C and D. अच्छा, जो टिनेवेलिन ग्लाइकोसाइड है ये नाम अगर आपको थोड़ा सा मुश्किल लगे तो जैसे हमने अभी सिनोनिम में बात की कि ये कॉमनली इसका जो नाम है वो टिनोवेली senna भी कहलाता है, तो आप उससे याद कर सकते हैं। दूसरा इसकी केमिकल क्लास ग्लाइकोसाइड है, तो उससे आपको एक, अगर आप इन दोनों नामों को मिलाएं आपको इसका एक एक्टिव इसका जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो याद हो सकता है, टिनेवेलिन ग्लाइकोसाइड।
अगर हम एलॉय एमोडिन की बात करें तो आपको याद होगा हमने प्रीवियस जो हमारी वीडियो थी उसमें हमने जब हम एलोवेरा की बात करते हैं उसमें हमने एक केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के बारे में बात की थी, एलोए एमोडिन। थर्ड जो इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि sennoside A B C and D कहलाता है, बेसिकली ये sennoside A, sennoside B, sennoside C and D है। तो ये चार तरह के केमिकल्स हैं, उसमें बेस जो मेन न्यूक्लियस जो मेन स्ट्रक्चर है वो सेम होती है, लेकिन ए बी सी डी के अकॉर्डिंग इसके जो फंक्शनल ग्रुप हैं वो वेरी करते हैं, वो चेंज हो जाते हैं, इस वजह से इसका ये नाम है। तो आ, क्योंकि केमिकल स्ट्रक्चर की organolaptic evaluation में केमिकल स्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं है, इस वजह से मैं यहाँ पे वो मेंशन नहीं कर रही। अगर हम बात करें कि senna मक्खी को हम कैसे या कौन-कौन से कंडीशन में इसको मेडिसिनल इसका यूज़ है, फार्माकोलॉजिकली कैसे कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं, तो इसके डिफरेंट यूजेज़ हैं, जैसे कि जिसमें से चंद एक यहाँ पे भी मेंशन किए गए हैं। इसको कॉन्स्टिपेशन में यूज़ किया जाता है ताकि इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन को अगर हम यूज़ करने की बात करें तो उसके साथ ही एक और भी इसकी इसको हम एक और कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं to clear the bowel before diagnostic test, जैसे कि कोलोनोस्कोपी से पहले अगर इसको यूज़ किया जाए तो उसकी वजह से जो डायग्नोस्टिक टेस्ट है उसमें आसानी होती है। इसके अलावा एक कंडीशन होती है इरिटेबल बॉल सिंड्रोम, आईबीएस कहलाती है, और हेमरॉइड्स हैं जो कि ज़्यादातर कॉन्स्टिपेशन रहने की वजह से भी हो सकते हैं और साथ साथ में वेट लॉस के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट ड्रग है हमारे पास belladona. Belladona की अगर हम बात करें तो इसका बोटेनिकल नेम है एट्रोपा belladona, जो कि बहुत ही अच्छा साउंड करता है, एट्रोपा belladona. और अगर इसकी फैमिली की बात करें हम तो ये सोलेनेसी से रिलेट करती है। सिनोनिम की बात करें इसके और कॉमन नेम क्या है, ये डेथ हर्ब या डेडली नाइट शेड कहलाती है। पार्ट अगर हम इसकी बात करें कि कौन कौन से यूज़ होते हैं तो इसके ड्राइड लीव्स और फ्लावरिंग टॉप्स हैं जो इसकी यूज़ होती हैं, जैसे कि आपको साइड पे इमेज भी शो हो रही होगी। केमिकल क्लास इसकी एल्केलॉइड है और अगर हम केमिकल क्लास एल्केलॉइड की बात करें तो इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट उसी से रिलेट करेंगे तो फार्माकोलॉजिकली एक्टिव या मेन कॉन्स्टिट्यूएंट या एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट जो है इसके वो एट्रोपिन, हायोसिन जिसको स्कोपोलामाइन भी कह सकते हैं और हायोसेमाइन भी हैं। अगर हम इसके मेडिसिनल यूजेस या फार्माकोलॉजिकल यूजेस की बात करें तो ये सेडेटिव के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा to stop bronchial spasm, bronchial spasm में अस्थमा पेशेंट में इसको यूज़ किया जाता है। वूपिंग कफ के लिए, काली खांसी के इलाज के लिए यूज़ किया जाता है। Cold and hay fever remedy, allergic सर्दी और बुखार के लिए और इसके अलावा पार्किंसंस डिज़ीज़ में यूज़ किया जाता है, कॉलिक में, इसके अलावा इन्फ्लामेटरी बॉल डिज़ीज़ में, मोशन सिकनेस और पेन किलर के तौर पे भी यूज़ किया जाता है। इसके जो एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, हायोसिन है और हायोसामाइन है, स्कोपोलामाइन है, ये मोस्टली पेन किलर में या एंटी इन्फ्लामेटरी जो ड्रग्स होती हैं उनमें ये मौजूद होते हैं। थर्ड हमारे पास क्रूड ड्रग है fennel या सौंफ, जिसको हम आम ज़ुबान में सौंफ कहते हैं। तो अगर हम बात करें इसके बोटेनिकल नेम की तो ये फोएनिक्यूलम वल्गरी कहलाती है। अगर हम बात करें इसकी फैमिली की तो ये अम्बेलीफेरी फैमिली से रिलेट करती है या अम्बेलीफेरी फैमिली से इसका ताल्लुक़ है। और केमिकल क्लास इसकी वोलेटाइल ऑयल है। सिनोनिम इसके आम जो नाम है उसमें सौंफ, कॉमन fennel या फ्लावरिंग अम्बल भी कहलाती है। कौन से इसके अगर हम बात करें कौन से पूरे प्लांट के कौन से पार्ट यूज़ किए जाते हैं तो इसके ड्राइड राइप सीड यूज़ किए जाते हैं। ये सौंफ आम तौर पे घरों में मसाले मसालों में भी इस्तेमाल की जाती है, ये आपके सामने दिख रही है। अगर हम बात करें कि fennel में कौन कौन से एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट हैं या कौन कौन से उसके कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जो कि फार्माकोलॉजिकली एक्टिव हैं, तो अगर हम थोड़ा सा एक और टॉपिक की तरफ चलें जो कि हमने थोड़ी देर पहले बात की कि केमिकल क्लास इसकी वोलेटाइल ऑयल है, उसी के अकॉर्डिंग वोलेटाइल ऑयल के अकॉर्डिंग अगर हम इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट देखें तो इसके कुछ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ऐसे हैं जो कि फार्माकोलॉजिकली एक्टिव हैं। आपने याद ये वाले करने हैं जो कि मेन हैं, जो फार्माकोलॉजिकली एक्टिविटी शो करते हैं, जैसे कि एनीथोल, फेनकॉन, कैम्फीन, एस्ट्रागोल। तो ये आपने जो याद करने हैं एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट यही वाले हैं। लेकिन इसके अलावा वैसे अगर आपसे कोई यूजेस के अकॉर्डिंग पूछा जाए या यूजेस के अकॉर्डिंग आपसे बात की जाए कि ये वाला एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट तो इसके ठीक है यूज़ होते हैं, बाकी इसके इन सब के अलावा इसमें बीटा कैरोटीन, जैसे कि आप जानते हैं अच्छे से, beta carotene, vitamin A, vitamin C, calcium, magnesium, iron, तो ये भी इसमें मौजूद होते हैं। इसके अलावा कुछ मेटेलिक कैटाइंस भी इसमें मौजूद होते हैं। अगर हम इसके मेडिसिनल यूजेस की बात करें, फार्माकोलॉजिकली एक्टिविटी की बात करें, तो ये यूज़ किया जाता है कॉलिक की कंडीशन में। कॉलिक वो कंडीशन होती है जिसमें छोटे बच्चे या शीरख्वार बच्चे या दूध पीने वाले बच्चे बहुत ज़्यादा रोते हैं कि उनको कोई आ, उनकी ये कंडीशन ही ये कहलाती है, तो उनके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है उसको, यानी कि वो ऐसा नहीं कि वो भूख लगने से रोएं या किसी तकलीफ़ से रोएं, बस वो बहुत ज़्यादा अगर उनमें एक्सेसिव क्राइंग की कंडीशन हो तो उस उनमें यूज़ किया जाता है इसको। इसके अलावा आप अच्छे से जानते हैं इसको इंडाइजेशन में अगर सही से डाइजेशन नहीं हुई, प्रॉपर हाजमा नहीं हुआ, तो उसके लिए भी इसको सौंफ का इस्तेमाल किया जाता है। मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स में, मेंस्ट्रुएशन में, मेंस्ट्रुअल साइकिल के ड्यूरिंग अगर क्रैम्प्स हो, पेन हो, उसके लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। डिसमेनोरिया कहला कहलाता है डिफ़िकल्टी इन ब्लीडिंग या डिफ़िकल्टी इन मेंस्ट्रुअल साइकिल। और इसके अलावा ये ये कुछ सिम्टम्स, मीनोपॉज के सिम्टम्स को भी हील करने के लिए, ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये तो कुछ इसके फार्माकोलॉजिकली एक्टिविटी थी, फार्माकोलॉजिकली यूजेस थे। इसके अलावा फार्माकोलॉजिकली यूजेस के अलावा ये जो सेकंड पैरा आपको दिख रहा है, ये इसकी और एक्टिविटी भी शो करता है। जैसे कि आपको पता है कि इसमें बीटा कैरोटीन है, विटामिन सी, कैल्शियम, मैग्नीशियम, अभी हमने बात की आयरन। तो ये अगर डाइट में यूज़ किया जाए तो ये हार्ट के जो हेल्थ है उसको इम्प्रूव करता है। इसके अलावा इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करवाता है, इन्फ्लामेशन को, स्वेलिंग को कम करवाता है और एपिटाइट को सप्रेस करता है। और ये इसमें कुछ हद तक एंटी कैंसरस इफ़ेक्ट भी होता है, जिस वजह से इसको भी यूज़ किया जा सकता है। तो आज हमने तीन crude drugs पढ़ी थी। तीन crude drugs के हमने कुछ मेन मेन जो इसके botanical name, families, chemical constituent और मेडिसिनल यूजेस किए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कुछ और crude drugs को डिस्कस करेंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जा जाते इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।